आइए जानते हैं स्वतंत्र भारत की जो पहली मंत्री परिषद थी तो उसके बारे में विस्तार से जानते हैं कि कौन सा मंत्रालय किसके पास था। तो सबसे पहले जो है पद और पद से संबंधित व्यक्ति का नाम जानेंगे। तो देखिए, पहले प्रधानमंत्री से स्टार्ट करते हैं। तो कि प्रधानमंत्री का पद किसके पास था? पंडित जवाहरलाल नेहरू के पास था। और अगला देखते हैं कि उप प्रधानमंत्री का पद किसके पास था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास। और गृह और सूचना प्रसारण जो मंत्रालय था वो भी सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास ही था। देखिए, खाद्य और कृषि का मंत्रालय जो था वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास। और शिक्षा मंत्री कौन थे पहले? देखिए तो अबुल कलाम आज़ाद थे। और आगे देखते हैं कि रेल एवं परिवहन का जो मंत्रालय था वो कौन थे? तो रेल और परिवहन मंत्रालय डॉक्टर जॉन मथाई के पास। और रक्षा का, रक्षा मंत्री थे सरदार बलदेव सिंह। ठीक, और आगे देखते हैं कि संचार मंत्री कौन थे? देखिए, रफ़ी अहमद किदवई थे। और इससे मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक चीज़ है कि स्वास्थ्य मंत्रालय किसके पास है? तो राजकुमारी अमृत कौर के पास। और विधि का, विधि मंत्रालय किसके पास था? विधि के कार थे डॉक्टर, देखिए, भीमराव अंबेडकर जी। और वित्त मंत्रालय था, देखिए, आर के षणमुखम शेट्टी या चेट्टी के पास था। किसके पास था वित्त मंत्रालय? आर के षणमुखम शेट्टी। और उद्योग एवं आपूर्ति मंत्रालय किसके पास था? देखिए तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के पास। और खान एवं आपूर्ति का मंत्रालय किसके पास था? गाडगिल के पास। और देखिए, प्रथम जो श्रम मंत्रालय था उसके पास जगजीवन राम के पास था। और देखिए अगला है कि कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष कौन थे? कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। और देखिए, स्वतंत्र भारत का प्रथम प्रथम जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल देखिए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। देखिए, और अगला है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल वही थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ही थे। देखिए, और भारत भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन। भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन। और भारत विभाजन की योजना प्रस्तुत की किसने की थी? तो लॉर्ड माउंटबेटन ने की थी। भारत विभाजन की योजना प्रस्तुत किसने की थी? लॉर्ड माउंटबेटन ने।